नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और आपके साथ मैं हूं गणेश। उत्तराखंड में बढ़ रहे तापमान के बीच मौसम विभाग ने पहाड़ से लेकर मैदान तक आने वाले दो से तीन दिनों तक बारिश का अंदेशा जताया है। मौसम वैज्ञानिक रोहित थपलियाल ने बताया कि 30 और 31 मार्च को प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं 3500 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी की संभावना है। आपको बता दें, मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक आने वाले दो से तीन दिनों तक बारिश के चलते तापमान में गिरावट दर्ज की जा सकती है, जिसके चलते बढ़ रहे तापमान से आम लोगों को राहत मिलने की उम्मीद है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तराखंड के कुछ जिलों में आज और कल गर्जन के साथ आकाशीय बिजली चमकने, ओलावृष्टि और तेज रफ्तार से हवाएं चलने की आशंका के चलते येलो अलर्ट जारी किया गया है। बता दें, इसके चलते संभावित क्षति और मार्ग बाधित होने की स्थिति में तत्परता से निपटने के लिए जिलों के सभी संबंधित अधिकारी अलर्ट पर रहेंगे और क्षेत्र में तैनात अधीनस्थ कर्मचारियों को भी अलर्ट रहने के आदेश जारी किए गए हैं। बता दें, बारिश के बाद बैराज, नदियों और नालों में तेज प्रवाह को देखते हुए संवेदनशील स्थानों पर टीमें तैनात की जाएंगी। लोक निर्माण विभाग के समस्त खंडों की ओर से भूस्खलन से संवेदनशील रास्तों पर इस समय सीमा के दौरान जेसीबी मशीनों और गैंग कर्मियों की 24 घंटे तैनाती सुनिश्चित की जाएगी। साथ ही सभी अधिकारी हर घंटे आपदा संबंधी सूचना तहसील कंट्रोल रूम और जिला आपातकालीन परिचालन केंद्र को उपलब्ध कराएंगे। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए JJN News. धन्यवाद।